हलो फ्रेंट च्वागत है आपका छेवी किचिन में आज मैं आप लोग के साथ शेर करने वाली हूँ रेस्टोरेंट से भी बढ़ियां प्राइड ओनियन रिंग्स की रेस्पी ये बनाना बहुत ही इजी है और घर में कम खर्च में बनके तयार भी हो जाता है इसी तरह के मज करके प्याज ले ली हूँ आप इसकोके कट कर लेंगे। अपर का भाग को अलग कर लेंगे और प्याज को मोटा-मोटा पीछ में कट किजिएगा तभी रिंग्स अच्छे बनेंगे और ये पीछे का भाग को इस तरह से अलग कर लेना है आप देख सकते हैं इस तरह से मोटे पीस में कट करना है प्याज कटके तयार कर ली मैं अब सभी रिंग्स को अलग-अलग कर लेंगे आप देख सकते हैं इस तरह से सभी रिंग्स को अलग-अलग कर लेना है और ये बीच के भाग को अलग कर लेंगे इसको आप किसी भी सब्जी में यूज़ कर सकते हैं अब एक बावल लेंगे ओनियन जिंग्स को बावल में डाल लेंगे और 2-3 चमच मैदा डालेंगे या इसके जगाँ आप कॉन फ्लोर भी ले सकते हैं और इस तरह से उपर नीचे करते हुए कोटिंग कर लेंगे प्याज चिकना होता है तो इसको पेटर में डिप करेंगे तो अच्छे से डिप नहीं होगा मैदा या कॉन्फलोर का कोटिंग कर लीजेगा तो पेटर में अच्छे से डिप हो जाएगा अब एक प्लेट में निका कटा हुआ लर्सुन या कदुकस किया हुआ और आधा छोटी चमाच भूना हुआ जीरा पाउडर आधा छोटी चमाच चाट मसाला एक चोथाई छोटी चमाच लाल मिर्च पाउडर स्वाद के नुशार नमक डालेंगे अब थोड़ा थोड़ा पानी डाल करके बेटर बना ल लेंगे हमारा बेटर बन के तयार हो गया आप देख सकते हैं मैं चमन से दिखा देती हूं इस तरह के बेटर बना के तयार करना है और ब्रेड क्रम्स लेंगे आपके पास ब्रेड क्रम्स नहीं है तो ब्रेड से भी बना सकते हैं ब्रेड के किनारों को चाकू के साहता से हट लेंगे आप चाहें तो नहीं भी हटा सकते हैं अब रफली ब्रेड को कट कर लेंगे और एक मिक्सी के जार लेंगे और ग्राइंड कर लेंगे यह हमारा ब्रेड क्रम्स बनके तयार हो गया ओनियन ट्रिंग्स को बेटर में अच्छे से डिप कर लेंगे इस तरह से आप देख से करंब्स में लीप हो जाएं ऑशे से करंफ का कूटिंग हो जाएं इसी तरह इन इसी तरह सारे वॉनियान रिंग्स में बेटर उरго क्रम्ष का कोटिंग कर लेंगे सारे ओनियन रिंग्स को करम्स में डीप करके प्लेट में रख सकते हैं अब चलते हैं फ्राइ करने साइड में कड़ाई में तेल गरम होने के लिए रख दिये थे तेल गरम हो गया है एक ही करके रिंग्स को डाल लेंगे जितना कडाई में आ सकता है उतना आप एक बार में onion rings को डाल सकते हैं और एक तरफ हलका golden brown होने देंगे थोड़ी दिर बाद हलका ही ला लेंगे एक तरफ golden brown हो गया अब इसको एक एक करके पलट लेंगे दोनों तरफ golden brown होने तक तल लेना है यह हमारा onion rings तल के तयार हो गया आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छा color आया है और देखने में भी बहुत अच्छा लग रहा है इसी तरह सारे rings को तल के तयार कर लेना है सारे onion rings तल के तयार कर ली मैं आप चलते हैं सरू करने इसे आप किसी भी चटनी के साथ सरू कर सकते हैं इसे मैं tomato sauce के साथ सरू की हूँ tomato sauce के साथ यह बहुत ही अच्छा लगता है खाने में एक मैं खा करके दिखाती हूँ आवाज चे आप समझ सकते हैं कितना है क्रिस्पी बन के तैयार हुआ है आप भी ट्राइ कीजिएगा और कमेंट करके बताएगा आपका ओनियन लिंक्स कैसा बना यह हमारी वीडियो आपको थोड़ी सी भी हिल्फुल लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अब मिल प्रिटे है नए वीडियो में नई रस्पी के साथ अब नहीं है वीडियो में आइस विदियो में आइस पीके साथ